नवश्कार दोस्तों मैं प्रशाद भाई और आप लोग देख रहें डेवोशनल इंडिया तो आजके इस वीडियो में मैं आप लोगो जो बताने वाला हूँ वो बहुत चोकाने वाली बात है क्योंकि आप लोग के विश्वास नहीं की जगाबट यह आप लोगो विश्वा रभाण के खानपूर गाउं में तो वहाँ पेएक ब्रहत ही विशाल और बहुत प्राना प्रगत का पेड ठा और कुछ लोग भी कहते हैं और वहां के पंडिट लोग भी कहता है कि इस ब्रगत के पेर मेना नागन के जोड़्या हमेशा आते रहते थे और यहाँ पे इससे इतना ध्यान नहीं दिया था तो बर्गत का पेर जब गिर गया था हंदी तुपान बारिश के कारण तो वो कूल एक बिजली के खंबे पे गिरा तो बिजली कटने के चटलते गाउवाले लोगों ने चर्ण के पामालों ने उस पीर के माने की कोстि ये ठाली तो जैसे पेर पेर को कटवाया गया तो फीर फीर वहां पे जो पेर काट रहे थे वो लोग ज़र के पास जैसे आए वो ब्मेटिक टिक 55 से 60 फिट उपर उड़ गए और उपर से जैसे नीचे आये तो वो लोग देख रहे हैं जर अपने अप फट रहा है और जैसे जर फट रहा था तो वो लोग उस पेर के पास गिरे और महादेव का साच्छा सिवलिंग उनके हाँ से असपर्श हुआ और जैसे सिवलिंग असपर्श हुआ तो उन लोग का जितना भी दुख दर्द हुआ उपर से गिरने में जितना भी चोट उट लगी हुआ सब अपने आप खतम हो गया उसके बाद वो लोग पुरे गाउं में ये बात बताये और जब से गाउंवाले ने जाने ये बात और गाउंवालों ने आके देखा तो ये बात सही निकला उसके बाद गौण वाले ने नियूस चैनल वाले को बुलाए बहुत सरे लोगों को बुलाए और वहां के पंडी जी लोगों भी बुलाए तो वहां के पंडी जी ने बताया कि यहां पे यह पहली बार नहीं हुआ समस्तिपुर में से बहुत सारे जगा आए जहां पे महादे जितना हो सके उतना लोग आई है वो यहाँ पे भव्य मंदिल बनने का आयोजन किया जा रहा है जिसके लिए चंदा चुटकी मांगा जा रहा है आप लोग भी देख सकता है कि चंदा वहाँ पे यह क्या जा रहा है जैसे गवाले को पता चला तो उसी जगा पे महादेव का प प्याद दान कर तो अभी मैं आप लोग को ये वीडियो समस्तेपुर के खानपुर का दिखा रहा हूं जो कि ये सचाई है और आप लोग को नहीं विश्वाज है तो आप लोग भी आके देख सकते हैं और महादेव का साच्छा दर्शन कर शकते हैं तो कुमेंट बॉक्ष में आप लोग हर हर महादेव जरूर लिखिएगा और शाहते साथ महादेव का साच्छा दर्शन करने के लिए आप लोग जरूर आई है क्योंकि यहां पर अभी से ही मनोकावना पुर्ण हो रही है आप सब की क्योंकि महादेव साच्छा थी आपर सवरुपली है तो बर्गत के सब्सक्राइब कोई ध्यान नहीं दिया तो आपको